नमस्कार सभी जनता को, good morning, good afternoon, good night, जब भी आप इस video को देख रहे हो। तो अध्याय एक पढ़ रहे थे, इसका Part -1 और 2 आपने पढ़ ही लिया होगा, नहीं पढ़ा तो उसका लिंक आपको नीचे मिलेगा, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने छुपा के रखा है स्पेशल आपके लिए, तो चुपके से जा कर के देख लो। देखते हैं आज का हमारा जो क्वेश्चन है पहला, परमाणु अप्रसार संधि एनपीटी। एनपीटी क्या है, इस तरह से क्वेश्चन पूछा जाता है, काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, ठीक है। तो समझने की पूरी कोशिश करेंगे, मेरा काम है समझाना, आपका काम समझना है, तो video के अंत तक डटे रहो, लगे रहो, ठीक है। तो इस संधि, अ, कब होती है एनपीटी संधि, ठीक है, इसका निर्माण किया जाता है 1970 ईस्वी में, और इसके घोषणा पत्र पे एक सौ सतासी देशों ने सिग्नेचर किए थे, ठीक है। कितने? एक सौ सतासी देशों ने। एनपीटी संधि की घोषणा पत्र पर कितने देशों ने हस्ताक्षर किए थे? एक सौ सतासी देशों ने। बात क्लियर भाई ना, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। पूरे विश्व में परमाणु हथियारों को रोकने हेतु की गई संधि को परमाणु अप्रसार संधि कहते हैं। बस इतनी सी थ्योरी है इसकी। पूरे विश्व में परमाणु हथियारों को, परमाणु हथियार क्या होते हैं ना, मिसाइल हो गई, बम, परमाणु बम वगैरह है ना, इतना सब कुछ जानते हो, इतने समझदार हो चुके हो फिलहाल तुम लोग, है ना। तो इन्हें रोकने के लिए एक संधि की गई, मतलब सब संधि का मतलब है समझौता किया गया सभी देशों के बीच, मतलब एक सौ सतासी देश इसमें शामिल थे, ठीक है, लेकिन हम शामिल नहीं हुए, हमारी मर्जी है ना, हम मर्जी के हैं, ठीक है, बताएँगे क्यों नहीं हुए, ठीक। तो एक सौ सतासी देशों ने इस पर साइन कर दिए कि भैया हम भी मानते हैं कि जो परमाणु हथियार बन रहे हैं इन्हें सबको नुकसान है, ठीक है, यानी कि मैं परमाणु हथियार बनाऊंगा, आप भी बनाओगे, ठीक है, परीक्षण करोगे, इनसे विषैली गैसें निकलती हैं। आप जानते हो कोई परमाणु हथियार जहाँ पे मिसाइल वगैरह दागी जाती है या कोई बम, परमाणु बम गिराया जाता है, इससे बहुत ज़्यादा रेडिएशन निकलता है, हानिकारक पदार्थ निकलते हैं, ठीक है, जो कि पर्यावरण को बहुत ज़्यादा हानि पहुँचाते हैं, ठीक। तो सबको लगा कि हाँ वास्तव में यार ये तो बहुत ख़तरनाक चीज़ें हैं और हमें इस पर रोक लगानी चाहिए। तो एक संधि का निर्माण किया गया जिसका नाम रखा गया एनपीटी, ओके, समझ गए होगे ना। तो इस पर एक सौ सतासी देशों ने सिग्नेचर कर दिए। इस संधि का काम था परमाणु परीक्षण पर रोक लगाना। कोई परीक्षण ही ना करेगा तो परमाणु कैसे बना पाएगा, ठीक है। परमाणु परीक्षण होता है यानी कि सबसे पहले हम परमाणु का परीक्षण करते हैं, उसके बाद लॉन्च करते हैं, ठीक है। तो परीक्षण पर ही रोक लगा दिया, ठीक है। और भारत को भी बोला गया भैया आप भी सिग्नेचर कर दो, इस पर परीक्षण नहीं करना है। हमारे पास इतने परमाणु हथियार उस समय थे कहाँ, बात कर रहे हैं हम उन्नीस सौ सत्तर तक। उन्नीस सौ सत्तर तक हमारे पास कहाँ थे पर-, परमाणु हथियार ही नहीं थे, ठीक है। परमाणु संपन्न देश कौन थे जिनके पास इसके अंतर्गत इन देशों में कौन कौन देश थे? अमेरिका, रूस, फ्रांस, चीन को परमाणु शक्ति से संपन्न माना गया। इनके पास तो हथियार थे, ठीक है, हमारे पास था ही नहीं, हमने सिग्नेचर भी नहीं किए, लेकिन हमने इसके बाद भी परीक्षण किया, ठीक है। लेकिन इसके अंतर्गत कुछ बातें बताई गई कि आपको परमाणु का परीक्षण है ना, ना तो आकाश में करना, मतलब ऊपर भी नहीं करना है, ज़मीन की सतह पर भी नहीं करना है, बीच में भी नहीं करना है, है ना। तो हमारे दिमाग, हमारा खुरापाती दिमाग है घूमा, ठीक है। हमने कि चलो हम ज़मीन के अंदर करते हैं परीक्षण, ठीक है। तो हमने एनपीटी का उल्लंघन भी नहीं किया संधि का, और परीक्षण भी कर लिया, ठीक है। और साइन तो किए ही नहीं इसके ऊपर, क्योंकि हमें तो भैया परमाणु हथियार चाहिए ना, हमारे ऊपर कोई अटैक करेगा तो हम बैठे रहेंगे हाथ पे हाथ रखे, है ना। आई ना बात समझ में। चीन इसका बहुत विरोध करता है, कहता है चीन हमेशा यही कहता है आप एनपीटी पे सिग्नेचर करो, परमाणु हथियार आपको नहीं बनाने, ठीक है। हमेशा चीन बोलता रहता, बोलने दो, हमें तो करना है ना, हम क्यों माने उसकी, है ना। हम किसी के इशारे पे थोड़ी नहीं चलेंगे, अपने हिसाब से चलेंगे, है ना। ठीक, समझ गए होगे ना एनपीटी। दूसरा, शक्ति संतुलन संधि क्या है। संधि का मतलब कुछ देशों के बीच में एक प्रकार का समझौता होता है, उसी को हम संधि कहते हैं। संधि का मतलब जोड़ होता है ना। देखो हमारे हाथ में ये संधि है ना, यहाँ पे ये जोड़ है, जोड़ के लिए संधि कहते हैं, ठीक। आई ना बात समझ में। शक्ति संतुलन संधि, शक्ति जानते हो पावर, संतुलन का मतलब होता है बैलेंस, है ना। अब जैसे एक के पास पावर ज़्यादा है, एक के पास कम है, तो मतलब क्या होगा, ये बैलेंस ख़राब हो जाएगा। संतुलन का मतलब दोनों बराबर रहें, ठीक है। किसी के पास हथियार हथियार बहुत ज़्यादा हैं, मिसाइलें बहुत ज़्यादा हैं, बम बहुत ज़्यादा हैं, परमाणु बम, ठीक है। तो क्या होगा, वो दूसरे को हमेशा आंख दिखाता रहेगा, ठीक है, दबा के रखेगा, है ना। जब भी वो हमेशा गन दिखाएगा वहाँ से, हमारे पास है ही नहीं तो हमें कोई आंखें दिखा ही सकता है ना। तो क्या करेंगे, हमें भी तो कुछ ऐसा करना होगा जिससे हम मुकाबला कर सकें भाई, क्यों। चलो हम पढ़ते हैं फिलहाल। किसी आपात, आपात मतलब युद्ध वगैरह, बहुत ज़्यादा आपत्ति वाले समय की बात कर रहे हैं। किसी आपात व युद्ध की स्थिति को ध्यान में रखते हुए अपने शत्रु से, शत्रु मतलब दुश्मन से टक्कर लेने के लिए पहले से ही अन्य देशों का सहयोग प्राप्त करके उन्हें अपने पक्ष में बनाए रखना शक्ति संतुलन कहलाता है। आई ना बात समझ में। अब जैसे कोई पावरफुल है, शक्तिशाली देश है, हमारे पास हम अकेले ही हैं, तो क्या करेंगे, हम दूसरे देशों को अपने साथ जोड़ करके अपनी पावर को बढ़ा के रखेंगे, ताकि अगर जो हमें आंख दिखाए तो हम भी इससे मुकाबला कर सकें। यही है शक्ति संतुलन, यानी कि जितनी शक्ति इसके पास है उतनी शक्ति हम पहले से तैयार रखें ताकि हम इससे मुकाबला कर सकें। आई ना बात समझ में, ठीक है। तो अन्य देशों का सहयोग मतलब दूसरे देशों से हम सहयोग प्राप्त करके रखें, मतलब उनसे साझेदारी करके रखें ताकि हम मुकाबला कर सकें अपने दुश्मन से, ठीक है। उसी को कहते हैं हम शक्ति संतुलन। समझ में आ रहा है? अगर कोई दिक्कत आए ना तो नीचे कमेंट में कर देना, ठीक है, मैं समझा के रखूँगा, मेरा काम ही है समझाना, ठीक है, आपका काम समझना है। अगर इतनी सी प्रॉब्लम आए तो नीचे कमेंट में बताइएगा, ठीक है। अवरोध, रोक और संतुलन, ठीक है, अवरोध, रोक और संतुलन। संतुलन का मतलब ही बैलेंस होता है, एक प्रकार का बैलेंस, है ना। बैलेंस जानते हो, संतुलन। रोक का मतलब जानते हो, किसी चीज़ को रोक देना, है ना, स्टॉप, ओके। तो स्टॉप और जब कोई देश युद्ध का खतरा उठाना नहीं चाहता, यानी कोई देश युद्ध का खतरा ना उठाना चाहता हो, मतलब लड़े ना, वो युद्ध नहीं चाहता हो कि अगर युद्ध लड़ेंगे ना तो बहुत ज़्यादा रुपए बर्बाद होगा, पैसा खर्च होगा, है ना, और वहाँ की अर्थव्यवस्था भी चौपट हो सकती है, है ना। अगर तुम्हारी किसी से लड़ाई चल रही होगी तो तुम बाहर निकल सकते हो, कोई काम कर सकते हो, पता लगा दुश्मन कहीं टपका दे रास्ता ही में, है ना, तो क्या करोगे, घर में छुप के ही रहोगे ना, डरते रहोगे, पैसा भी खर्च करोगे, है ना, लड़ाई झगड़ा में उधर उधर से बारूद गोला लाओगे लड़ने के लिए, है ना। अगर युद्ध चल रहा है तो वहाँ तो लाना पड़ेगा ना, मिसाइल उसाइल लानी पड़ेगी, पैसा भी खर्च होगा और देश की अर्थव्यवस्था भी चरमरा जाएगी। हम दूसरे काम से भी हमारा ध्यान भटक जाएगा, हम कोई और काम कर रहे हैं वो भी नहीं हो पाएगा। मान लीजिए तुम पढ़ाई कर रहे हो, तुम्हारा किसी झगड़ा हो गया है ना परिवार का पूरे, तो क्या होगा, झगड़ा में तुम भी इन्वॉल्व होगे, मतलब पढ़ाई भी छूट जाएगी, है ना, पूरा घर उसी पे प्लानिंग करेगा सिर्फ झगड़ा के ऊपर, है ना, बाकी के तो काम डिस्टर्ब हो जाएंगे नहीं हो जाएंगे। तो ऐसा ही है, यहाँ पे कुछ समझने की कोशिश कर रहे हैं। जब कोई देश युद्ध का खतरा उठाना नहीं चाहता है तो अवरोध की स्थिति में युद्ध रुक, रुका रहता है। अवरोध मतलब दुविधा में युद्ध रुक जाता है, मतलब दोनों चाह रहे हैं, युद्ध है, दोनों की सेना धमकी दे रहा है इसे, ये दे रहा है इसको, ठीक है, लेकिन दोनों को पता है अगर युद्ध लड़े तो हानि तो हम ही को होने वाली है, तो दोनों सोच रहे हैं अगर युद्ध ना टल जाए तो ऐसे ही सही है, खाली आंख दिखाने से ही काम चल जाए, बस युद्ध ना करें, ठीक है। युद्ध का जितनी महाशक्तियाँ हैं ना वो युद्ध नहीं करती कभी, क्योंकि युद्ध का खतरा ये उठाना नहीं चाहते, उन्हें पता बहुत ज़्यादा नुकसान होगा युद्ध से, ठीक है। पहले कितने युद्ध हुए, किसी से कोई लाभ हुआ किसी को, हानि से अलावा कुछ नहीं हाथ लगा, ठीक है। तो इस स्थिति को अवरोध या रोक या संतुलन कहते हैं। आई ना बात समझ में? जो दुविधा में युद्ध रुक जाए, यानी कोई भी महाशक्ति युद्ध का खतरा उठाना नहीं चाहती और दुविधा में युद्ध रुक जाए, ऐसी स्थिति को हम बोलेंगे शक्ति संतुलन, ठीक है। शक्ति संतुलन नहीं, सॉरी, रोक और संतुलन या अवरोध। जब कोई देश युद्ध का खतरा उठाना नहीं चाहता, अवरोध की स्थिति में युद्ध रुका रहता है, तो इस स्थिति को अवरोध या रोक या संतुलन कहते हैं, ठीक है। आई ना बात समझ में? युद्ध क्यों रुका रहता है? जैसे चीन चाह रहा है हमसे लड़ाई लड़ना, ठीक है, हम भी चाह रहे हैं अगर चीन कोई ज़्यादा आंख दिखाएगा तो लड़ेंगे, ठीक है। चीन को भी पता है भारत इतना कमज़ोर नहीं है, अगर हमने उसके ऊपर बम गिराया तो वो भी तो कुछ कर सकता है, ठीक है। तो वो भी खतरा उठाना नहीं चाहता, हम भी नहीं चाहते कि यहाँ कोई लड़ाई हो जाता, लेकिन थोड़ी बहुत चलती रहती है ना, तो बहुत बड़ा युद्ध नहीं होगा, भविष्य में भी कोई बड़े युद्ध होने की कोई संभावना नहीं है फ़िलहाल, ठीक है। तो आप इस बात को समझ के रखो।